नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका बीरियल न्यूज चैनल में आज मैं आपके लिए हाजर हूँ एक ऐसी जानकारी और ऐसी न्यूज ऐसी खबर लेकर जो आपके बहुत जादा काम की है अगर आप हैं किसी के बेटे या बेटी और आप अपने पिता को देना चाहते हैं आपके पिता के अकाउंट में पैसा आता रहेगा कोई भी बेटा या कोई भी बेटी अपने पिता को अपने फादर को ये गिफ्ट दे सकता है आखिर ऐसा कौन सा गिफ्ट है आपके दिमाग में कोशन आ रहा होगा कि जिसे देने से आपके पिता को जिंदगी भर उसका ल पैसा आता रहेगा इस स्कीम को आप गिफ्ट के रूप में अपने पिता को भेट कर सकते हैं कोई भी बेटा या बेटी जो अपने पिता को ये गिफ्ट देना चाहें उनको इस वीडियो को जरूर देखना चाहिए मैं आपको सब कुछ बताऊंगी ऐसी कौन सी स्कीम है जिसक का फायदा आप अपने पिता को दे सकते हैं गिफ्ट दे सकते हैं तो इस स्कीम के बारे में सारे डिटेल में आपको इसी वीडियो में बताऊंगी लेकिन आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप इस स्कीम का लाब उठाएं चाहें ना उठाएं हर पढ़ेटे के बारे में सोचते हैं उनके भवश्य की चिंता करते हैं की रिटार्मेंट के बाद उनका क्या होगा टो वह स्कीम का फायदा ज़रूर उठाएं तो इस वीडियो को sei जorgt करें करते हैं स्कीम के बारे में हम बात कर रहे हैं NPS यानि new pension system की NPS scheme की मदद से आप यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपके पिटा को 60 साल की उम्र के बाद हर महीने pension में ले जी हाँ और यह pension आप दिलवाएंगे उन्हें कैसे दिलवाएंगे यह आपको मैं बताऊंगी आगे और pension की रकम भी आप खुदी decide कर सकते हैं यानि कि कितनी pension उन्हें हर महीने मिले 60 साल के बाद यह भी आपके हातों में हैं यह आपके हातों में कैसे है यह आपको इसी वीडियो में पता चलेगा कि कैसे आप खुदी decide कर सकते हैं कि कितना पैसा उन्हें हर महीने मिले कि जितने में उनका गुजारा हो जाए जितने में उनकी जरूरते पूरी हो जाए और उनने किसी के सामने हात ना फैलाना पड़े इपने बुडापे में, तो ये जो स्कीमें इसको जॉइन करने की जो अधिकतम उम्र है, 65 साल है अगर आपके पिता की उम्र है 65 साल से कम तो आप इस स्कीम का लाव उन्हें दे सकते हैं किस उम्र में खुलवा सकते हैं ये अकाउंट आमतर पर जब पिता की उम्र 40 से 45 साल होती है तो बेटा कमाना शुरू कर देता है ऐसे में बेटे के पास NPS में कॉंटिब्यूशन के लिए 15 या 20 साल का ही समय बच पाता है नए नियमों के तहट आप पिता के 65 साल की उम्र तक NPS में कॉंटिब्यूट कर सकते हैं NPS में कॉंटिब्यूशन की कोई लिमिट नहीं है आप इसमें जितना चाहे उतना पैसा निवेश कर सकते हैं अगर समय कम है तो ज्यादा पैसा लगाकर पिता को अधिक पैंशन की सुविदा दे सकते हैं और समय बहुत ज्यादा है तो थोड़ा थोड़ा भी निवेश कर सकते हैं ताकि उनको लास्ट में जाके ज्यादा पैसा मिल जाए NPS में अकाउंट कैसे खुलवाना है देश के लगभग सभी सरकारी और प्राइवेट बैंकों में NPS की अकाउंट खुलवाया जा सकता है अकाउंट खुलवाने के लिए आपको नहीं दस्तावेजों की जरूरत होती है जो जनरली अकाउंट खुलवाने में काम आते हैं इसके साथी बैंकर एक रजिस्टेशन फॉर्म देता है जिसे पूरा भर कर जमा करवाना होता है बहुत ही छोटा सा प्रॉसेस है अगर आप इसके जरीय अपने पिता को ये सुविदा दें तो उन्हें दुनिया में सबसे ज़्यादा खुशी होगी कि उनके बेटे या बे परिशानिया आने लगती है समय के जासा शरीर में भी बहुत सारी स्वासा से जुड़ी परिशानिया होती है तो अगर इस तरह की कोई स्कीम है जो आप उने जिंदगी भर के लिए गिफ्ट दे सकते हैं तो इस स्कीम से उनकी जो चोटी-चोटी जरूरते हैं वो पूरी हो कर दीजिए अपने गरूप में जितने भी बेटे और बेटी हैं उन तक पहुंचाईए इस वीडियो को कि वह भी अपने पिता को इस तरह का कोई उपहार दे सकें और सोच सके अपने पिता के future के बारे में और उन्हें यह मूलिये खुशी दे सकें तो इस वीडियो को जद